नमो बुद्धाय पुन्यवान बच्चें बच्चे नहीं है आचा बांदी जी कभी-ख़ई माय औं पिताजी को अपना बच्चों के चलते ही दुख मिल जाता है पुरा जीवन भर उदहार वापस करने के बराबर में माय औं पिताजी अपना बच्चे लोगों को सेवा करते हैं आंत में वही बच्चे लोग मायमापिता जी पर अन्याय करते हैं तो उस समय मायमापिता जीवन फेड़ गिरना जैसा ठूट जाता है गिर जाता है बेचार क्या सकत है बेचार होता है उसी प्रकार आसरन होने के बाद अगर धर्म नहीं रह गया तो उन मामी पापा लोग को क्या हो जाएगा अगर उन लोगों के पास धर्म भी नहीं रह गया तो उसी प्रकार बेचार होने के बाद अगर उन लोगों के पास धर्म भी नहीं रह गया तो उन लोग का जीवन बहुत बहुत गियू जाता है ये कहानी को देखिए श्रावस्ति में एक किसान का घर था उसी किसान मालिक और मलकनी को साथ बेटा और साथ बेटी थी इसका मतला चोदा परिवार तो ये मा ये पिता जीन सब बाच्चे लोग बहूत खुसी से जीवन ब बिताये हैं माया में पिता जी अच्चा से बच्चे लोग को सेवा किये हैं समय आने के बाद सारे लोगों का साधी करवाये हैं धन्सांपात्ती जमीन वागेरा भी बराबर सारे लोगों को बाढ़ दिया ये दोनों बगवान बुद्ध के शर्म में गाये हैं वो लोगों बहुत खुसी से जीवन बिताये हैं कुछ समय जाने के बाद बच्चे लोगों का पिता जी का मृत्य हो गया तो मामी जी हर एक बच्चे लोगों का घर गर पे है रहे के जीवन बिताने लगा कुछ दिन जाने के बाद, बड़ा बेठा का पति नहीं, ये मामी जी को अलग-अलग बात करने, बोलने लागी, अरे, कामा की बात है, हम लोगे क्या ज्यादा दिया है, धन समपति, हम कोई बाच्चलों को देखना है, बुरी को देखना है, इतना काम घर पिकरना पड़ता है क्या तकलिफ है में लिए, एसे करके मामी जी को बहुत बहुत अपमान की है, इसके बाद वो दूसरा बच्चा का घर पर गया, वो उसका पतिनी बताए, हम लोगों को फुरत ज्यादा दिया क्या, अगर हम लोगों को ज्यादा या था हम लोग भी कुछ बिना करेके नहीं ले आते हैं, आज कल बुड़ा बुड़ी लोग को सेवा करना बहुत मुश्किल काम है, ऐसांस जी, यहा रहने से ज्याद अच्छा है ना अपना बड़ा बेटी के पास गया तो, वहाँ जाके रहो अच्छा से, फिर ये मामी बड़ा बेटी के पास गई, इसके बाद बड कोई हमको याद आए हैं, पहले तुम कोई एक बुन्दा याद तक नहीं है, मेरा बेटी है, कम से कम हमको सोवने का चूरी यादध दिया किया एक भी, नहीं दिया न, इधर नहीं का मतलब क्या है, बार बार थांग करता है, हार जिसका घर पर जात उदर से डाट सुनना इन लोग हम बराबर धन समपत्य दे दिया फिर भी कोई संतुष नहीं है. ये कलेश गंदगी के सहित ये संसार वह सही हैं. ये बच्चे लोगों की गल्ती नहीं हैं. ये कलेश गंदगी का जीवन का गल्ती हैं. ये क्लेस गंदगी का जीवन काही गलती हैं। हम इस संसार में अपना बच्चों के चलते कितना दुख सहन किये होंगे। अगर हमको ततागत भगवान गुद्ध की दारम नहीं मिल गया तो ये बच्चे लोगों के चलते हमको बहुत गुसा आता होगा। गुद्ध सबरदास नहीं कर पाता है। ततागत भगवान गुद्ध की ज्यान आस्चर रहे हैं। उनकी ज्यान से हमारा मन पूरा सुरक्षा कर देता है। मन सुरक्षा हो गया तो सरीर ततावान भी सुरक्षा हो जाता है। हम तो बच्च लोगों का यह आप अपमाननक नहीं करते हैं, मत कोई मतलब नहीं है, सांसार कीतना मानन करते हैं दुख सेहन की होंगी, हम तो थतागत भगवान बुद्ध की उपदेश ही मानन करते हैं, बच्च लोग जो कुछ करता है, वो करते ले जाएगा, मुझे कोई कर नहीं पाएगा, मुझे ये बच्च लोग के बार में दुख है, इतना कीमती ग्यान सुनाई देता है इस समय, फिर भी इन लोग ये जीवन में फास कर, दुख से जीवन बिताते हैं, जैसे में पातिंग जैसा, पातिंगा के से रहता है, दिया जाड़ है न, उस पे कुद कुद कर रहता है, सुख मिलता है लेकिन उसे में मार जाते हो, अब हम एक काम करना चाहिए, बच्च लोग का घर घर जाकर के भीक मांगने से ज़्यादा चाहें, बिक्षुनी लोगों का आस्र में जाकर क भी धरम पी रास्ता पे जाएंगे, तो माता जी बिक्षुनी के पास गए, जाकर के बिक्षुनी लोगों को बहुत अच्छा सेवा किया, बिक्षुनी लोगों को बहुत सेवा साथ कार सामान करने के कारण, खुछ समय में इनको भी बिक्षुनी बानने का भाधिया मिला, बंदी हलो नहीं है, थो बहुत बच्चे लोगों कोने के कारण, इनका नाम मा गया, बहुद पूद्टी का थेरी, कितना बुरी हो गया थाभी, यह बहुद पूद्टी का थेरी, बहुत पुर्णयवान है, दो श्रियकान था, श्रियकान था मतला आज से एक बुंदा नहीं ही, कभी गुस्सा नहीं करती हैं, कभी अपना मूँसे एक भी गलत CHब्द नहीं निकालती है, बाकि भीक्षिनी लोग कुछ भी काम बोलेगा तो, मुश्किल से भी वो काम करती है, वो वत बहुत अच्छा से करें कभी वत चुटा चोड़ दिया नहीं तो इसी प्रकार रहने की कारण ये बिख्षुनी शारी बिख्षुनी सांग की बीच में चमक रहे थी ये नया बिख्षुनी वो दीन बर वात करती है सुबा से लेके साम था देहान नहीं सिर्फ वात करती है रात में वो नीच ताल्ला न उतर जाती है उतर जाते नीच ताल्ला के बेच में एक पिलर है पिलर को पकड़ के चाक्रमन करती है क्योंकि गिर गया तो इसलिए गिरने का डारते वो पकड़े के चाक्रमन करती हैं बाहर चाक्रमन करते समय वो अंधेहरे में ही चाक्रमन करती हैं बाहर चाक्रमन करते समय में भी वो खाके चाक्रमन करते हैं कोई पेड को पकड़े के चाक्रमन करती हैं क्योंकि वो बहुत बुड़ी है, अगर गिर गया तो तकलिफ होता है, लेकिन वो तो बहुत पुन्यवान है, सामत विपास्थना भावना बढ़ाने का पुन्यवान के पास था, एक दिन वो सारे संस्कार को अनित्य प्रकार से मन करके देखते समय, उनका मन सांत हो गया, अकुषल विचारों से मन मुक्त हो रहा था, उस समय ततागत भगवान बुद एक रश्मी धारा उनके पास पेठाया, एक गाता सुनाया, योचे वस सतन जीवे, अपसां धम मुत्त मं, एकाहं जीवितं से यो, पसतो धम मुत्त मं, सो साल समय बितायगा तब बिना कोई धरम को देख कर, कोई मतलब नहीं है, कोई फायदा भी नहीं है, लेकिन धरम को जान करके, ग्यान प्राप्त करके, अगर एक दिन बिठाएगा तो वो सो साल से ज़्यादा एक दिन बहुत कीमती होता है अगर दुसरा लोग उनके पास एसा हो गया दुसरों के साथ एसा अन्या हो गया तो अपना बच्च लोग उनका अपमान करते करते गाओं गाओं में घर गर पर जाके बोल देगा अभी कितरा लोग बुड़ा बुड़ी लोग हम लोग करा के बोलते हैं बाच्च अएसे कि या खान हम नहीं दिया वो हुआ ये हुआ फिर वही माई बाप लोग जनब जनब में बदलाव लेने का शंकाल पलेते हैं श्राब करते हैं लेकिन ये पुन्यवान मा था जी को ठतागात बगवान बुद्धह की ज्यान को मनंद करने का शक्ति था ये मा जा जी के पास बहुत सहन सीरता था किसी को दोस नहीं लगाया वो संसार की ये सब कुछ बच्च लोग गलती ज़या नहीं समझा संसार का गलति ये समध गई हो, बहुत लोग क्या करते हैं, अपने को दोस लगाते हैं न, लेकिन ये संसार को दोस लगाए, ये संसार का गलति हैं, इसलिए पुन्यवान माता जी को धरम इस जीवन में ही देखने का भागय मिला, दूसरा लोग अपने को अन्याय करते समय अपना मन सीधा रखने का हिम्मत है तो उस समय विना डाट के विना गुसा करके रहने का हिम्मत है तो निरंतर माइत्रे विचार करते रहने का हिम्मत है तो कितना वासना है कितना पुन्यवान है कितना भागशाली है हम लोग यो पुन्यों माताजी जेसा अपना जीवन को सुन्दर बनाने के लिए कोशिश करना चाहिए